संविधान के भाग चार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जिसका कि वर्णन अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक में किया गया है। हम आज देखते हैं अनुच्छेद सैंतीस। अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है कि इस भाग में अंतर्विष्ट तत्वों का लागू होना, अर्थात अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के जो भी भाग का वर्णन किया गया है, इस भाग में जो भी समाहित सिद्धांत है उसे लागू करने के संदर्भ में बातें कही गई है। इसका आशय यह है कि इस भाग में जो बातें हैं उसे लागू करने के लिए राज्य बाध्य नहीं है, राज्य बाध्य नहीं है। इसके साथ-साथ न्यायालय में भी नहीं जाया जा सकता है मामला, अर्थात नीति निर्देशक तत्व की प्रकृति गैर न्यायोचित है और यह वाद योग्य नहीं है, न्यायालय द्वारा प्रवर्तित नहीं कराए जा सकते हैं। कहने का मतलब कि कोई सरकार उस जो नीति निर्देशक तत्व में जो बातें हैं उसे यदि लागू नहीं करती तो न्यायालय उन्हें ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं कर सकती है। इसके पीछे के विश्लेषण में आप देखें तो आप समझ सकते हैं बाध्य योग्य क्यों नहीं बनाया गया, राज्य के लिए बाध्य क्यों नहीं किया गया। तो उस समय जैसा कि अंबेडकर साहब ने कहा था इस संदर्भ में कि जिस राज्य ने अपने मुख्य दायित्वों के भार से मुक्त होने के लिए अभी अभी अंगड़ाई ली है वह तो उनके बोझ तले पिस सकता है। यदि उन्हें पूरा करने का कम क्रम, समय, स्थान और रीति तय करने की छूट उसे नहीं दी जाती है। कहने का अर्थ इसमें जो लोक कल्याणकारी भावना है, जो सामाजिक सद्भाव की वातावरण इसमें स्थापित करने की कोशिश इसके माध्यम से की जाती है और जितनी बातें हैं यदि राज्य को विवश कर दिया जाएगा, आज़ादी अभी नया नया मिला ही था और आर्थिक विकास का लक्ष्य, आर्थिक समानता का लक्ष्य जो एक आदर्श के रूप में नीति निर्देशक तत्व के माध्यम से देखे गए हैं, यह राज्य पर छोड़ दिया गया कि वह इसे कब लागू करती है, न्यायालय के माध्यम से इसे विवश नहीं किया जा सकता है। यद्यपि कि न्यायालय द्वारा प्रवर्तित नहीं किया कराया जा सकता, लेकिन इसके बावजूद यह निर्देशक तत्व एक मौलिक स्रोत है। भारत के संदर्भ में, इस सरकार के संदर्भ में कोई कानून बनाती है या प्रशासन कोई कानून का क्रियान्वयन करती है तो नीति निर्देशक तत्व की भावना एक मौलिक स्रोत के रूप में काम करती है। देश की शासन व्यवस्था में यह रची बसी सी है, सांस्कृतिक भावना इसका संविधान में समाहित है। साथ ही स्पष्ट रूप से अनुच्छेद सैंतीस में यह भी कहा गया है कि देश के शासन में यह मूलभूत है और विधि बनाने में, कोई भी कानून बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। राज्य के कर्तव्य के रूप में नीति निर्देशक सिद्धांत को स्थान दिया गया है। और नीति निर्देशक तत्व का लक्ष्य ही है कि आदर्श को प्राप्त करना, कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, आर्थिक शोषण से मुक्ति दिलाना व समानता अन्याय का अंत करना, और यह सब तभी होगा जब राज्य इसे अपना कर्तव्य समझेगा।